सो, कैसे हो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक न्यू वीडियो के अंदर। तो वैसे तो मैं ये वीडियो बनाने नहीं वाला था, बट बाद में फिर मैंने सोचा कि जो लोग मेरे सीरीज़ को स्टार्टिंग से देख रहे हैं, यानी कि जो लोग बाद में देखने के लिए आएंगे, उन लोगों को थोड़ी सी दिक्कत होगी अगर मैं ये लाइव में एक्सप्लेन कर देता तो, इसलिए मैंने सोचा कि इसका एक वीडियो बना ही दूँ। सो शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना और किसी देरी के। सो आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के अंदर देख लिया था कि जो लू फैंग था वो ऑलरेडी चौध रिलम के ऊपर एंटर कर जाता है। एंड अभी दिक्कत ये हो गई थी कि जो लू फैंग था वो चौध रिलम के अंदर एंटर तो हो चुका था, लेकिन उसके पास कोई भी सूटेबल इनहेरिटेंस नहीं था कल्टीवेट करने के लिए। उसके पास जो भी इनहेरिटेंस था वो उसके लिए इटरनल ट्रू वॉर तक ठीक था, लेकिन अभी जब वो चौध रिलम के ऊपर पहुंच चुका था तभी उसके पास कोई भी ऐसा सूटेबल इनहेरिटेंस नहीं था गॉड किंग लेवल का जिसको वो कल्टीवेट कर सके। वैसे उसके पास उसके मास्टर जाओ शेंकी का इनहेरिटेंस था जो कि वेपन रिफाइनिंग वाला था, जो कि उसके लिए सूटेबल नहीं था। वही डुआंग डोंग रिवर इनहेरिटेंस के अंदर से उसके पास डुआंग माई, डुआंग हुआ और बूशे ऐसे कुछ तीन गॉड किंग लेवल के इनहेरिटेंस थे। बट ये सारे के सारे जो पाथ्स थे वो ऑलरेडी पहले के जनरेशन एंसेस्टर्स ने ले चुके थे। एंड लू फैंग खुद का पाथ अलग लेना चाहता था। एंड ये वैसे भी लू फैंग के इनहेरिटेंस से मैच नहीं करता था, यानी कि एक तरीके से लू फैंग की पर्सनैलिटी से नहीं मैच करता था। Because आप लोगों को काफी अच्छी तरीके से पता होगा कि जो लू फैंग है उसने एवेन्यू ऑफ लाइफ और एवेन्यू ऑफ डिस्ट्रक्शन को कॉम्प्रहेंड किया है। सो वो आगे भी इसी चीज़ को कंटिन्यू रखना चाहता था। फिलहाल के लिए लू फैंग के मन के अंदर बस एक ही उम्मीद थी गॉड किंग लेवल के इनहेरिटेंस के लिए, वो थी एम्परर चू की लीनिएज जो कि एशियन यांग फैंग कंट्री से थी। बट लू फैंग को अभी तक समझ नहीं आ रहा था कि जो एम्परर चू यू है उन्होंने अपना ब्रेक थ्रू किया होगा या नहीं किया होगा, because जब वो चौज रिलम के ऊपर पहुंच जाएंगे तभी वो लू फैंग को रिक्रूट कर सकते हैं as a guest. Lu Feng के पास कोई भी सूटेबल गॉड किंग लेवल का इनहेरिटेंस नहीं था, तो फिर वो सोचता है कि चल ठीक है, वो इस तरीके से अपना वक्त बर्बाद नहीं कर सकता, उसे किसी सूटेबल चौज रिलम के इनहेरिटेंस से ही थोड़ा बहुत मेहनत करनी चाहिए फिलहाल के लिए। इसलिए जो लू फैंग होता है वो चौज पावर डायग्राम को कॉम्प्रहेंड करना स्टार्ट कर देता है। लू फैंग की जो बॉडी थी वो ऑलरेडी परफेक्ट डिवाइन बॉडी बन चुकी थी एंड उसे फोर टाइम रिफाइन करने के लिए जो उसकी बॉडी की रिक्वायरमेंट थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। आप लोगों को याद होगा कि तीन बार लू फैंग को अपनी बॉडी रिफाइन करते करते लू फैंग जो था वो काफ़ी ज़्यादा गरीब बन चुका था। एंड फोर्थ टाइम अभी जो लू फैंग की बॉडी है वो पहले के कंपैरिजन के अंदर और ज़्यादा बड़ी हो चुकी थी। एंड इस वक्त जो लू फैंग था वो पूरी तरीके से गरीब था। वही जो लू फैंग की एक दूसरी टेक्निक थी यानी कि nine sword breaking of the world, ये भी एक चौज रिलम की टेक्निक थी। ये जो टेक्निक थी ये भले ही स्वॉर्ड ऑफ डिस्ट्रक्शन की तरफ जाती थी, बट लू फैंग ऑलरेडी इस टेक्निक को काफी गुना ज्यादा प्रैक्टिस कर चुका था। वैसे भी चौज रिलम की इस स्वॉर्ड टेक्निक के अंदर कुल मिला के तीन टेक्निक्स थी, जो कि चौज sword, the heaven and earth sword और बाउंड्री ब्रेकिंग स्वॉर्ड थी। इनमें से जो बाउंड्री ब्रेकिंग स्वॉर्ड टेक्निक होती है वो सबसे ज्यादा स्पेशल टेक्निक होती है, क्योंकि इसकी मदद से आप इवन स्पिरिचुअल लेयर्स के अंदर भी क्रैक्स क्रिएट कर सकते हो। वही जो लू फैंग होता है उसके पास जो होता है वो उसी को कॉम्प्रहेंड करता रहता है पागलों की तरह। हुआंग सिटी के अंदर सिटी लॉर्ड मेंशन देखने के लिए मिलता है। वही एक कोर्टयार्ड के अंदर जो लू फैंग था वो शांति से रह रहा था। वही दूसरी तरफ जो मोरुशा था वो आराम से बैठ के बारबेक्यू खा रहा था एंड वो इस वक्त मोयो किंग यांग को काफी ज्यादा डांट रहा था। उससे कहता है कि तुम इतना ज्यादा उल्लू का पट्टा कैसे हो सकता है, तूने अभी तक टेन बेसिक लॉज को कॉम्प्रहेंड नहीं किया। अगर तू अपने मास्टर को देखेगा तो तुम्हारा जो टैलेंट है तुम्हारे मास्टर के कंपेरिजन के अंदर वो कितना ही ज्यादा घटिया है। वो जो मोयो किंग यांग होता है वो शिकायत करते हुए कहता है कि आप मुझे मेरे मास्टर से कैसे कंपेयर कर सकते हो, इनफैक्ट मैं ऑलरेडी आखिरी कदम के ऊपर हूँ, यानी कि मैंने नाइन लॉज को कॉम्प्रहेंड कर लिया है, मुझे बस एक लॉ और कॉम्प्रहेंड करना है। मुझे लगता है कि थर्टी अपॉक्स के ज़्यादा टाइम के अंदर मैं आराम से टेन बेसिक लॉज को पूरी तरीके से कॉम्प्रहेंड कर लूंगा। अगर origin कॉन्टिनेंट के टाइम के हिसाब से बात की जाए तो ये कहीं ज़्यादा बहुत ज़्यादा बुरी बात नहीं है। लेकिन जो मोरुशा होता है इसे डांट देता और कहता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता, ये origin कॉन्टिनेंट की बात नहीं है, मैं तुम्हें खुद ट्रेन कर रहा हूँ, मेरे इतने ज़्यादा एफर्ट्स डालने के बाद भी तुम इतने ज़्यादा स्लो, किसी काम के नहीं हो करके, तुम पूरी तरीके से ट्रैश हो, तुम इडियट हो। जो मोयो किंग यांग होता है वो कुछ भी नहीं कहता, बस शांति से सुनता रहता है। आफ्टर ऑल वो लॉर्ड लूसा यानी कि मोरुशा के लिए भी अपने मन के अंदर काफी ज़्यादा एक सॉफ्ट कॉर्नर घेर के बैठा था। उसके जो मास्टर थे यानी कि लू फैंग, लू फैंग उसके मास्टर होने के बाद भी लू फैंग ने इस बंदे को कभी भी ट्रेन नहीं किया था आज तक। लेकिन तब से जो लॉर्ड लूसा है यानी कि मोरुशा वही उसे ट्रेन करते आया हुआ था। उसकी गाइडेंस के कारण आज वो नाइन बेसिक लॉज को भी कॉम्प्रहेंड कर पाया था। इसलिए इस बंदे ने लू फैंग को कहीं मास्टर माना हो या ना माना हो, लेकिन इसने लूसा को अपना मास्टर मान लिया था। जो मोरुशा काफी ज़्यादा चिढ़ा हुआ था, अचानक से जो मोरुशा होता है उसे जो लू फैंग होता है वो समन कर लेता है। मोरुशा जल्दी जल्दी अपना चिकन लेग पीस खा लेता है, जिसके बाद वो उसकी तरफ देखते हुए गुस्से में कहता है तू यहाँ पे जल्दी काम कर, मुझे मास्टर ने बुलाया, मैं अभी आया। उसके बाद डायरेक्टली जो लू फैंग होता है वो स्टार टावर के अंदर चला जाता है। भले जो मोरुशा था वो चाहे कितना ही ज़्यादा खराब मूड के अंदर क्यों ना हो, वो लू फैंग के साथ काफ़ी अच्छी तरीके से बात करता था और काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्टफुली बात करता था। वो स्माइल करते हुए कहता है मास्टर आप कैसे हो, आपने मुझे बुलाया। लू फैंग मोरुशा से कहता है कि मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे बीच में और मेरे बीच में कितना पावर गैप है। आफ्टर ऑल मैं जानता हूँ कि मैं अभी भी चॉज रिलम के अंदर आया हूँ एंड तुम ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस पर्सन हो चॉज रिलम के अंदर, बट स्टिल मैं हम दोनों के बीच की दूरी का अंदाज़ा लगाना चाहता हूँ। मोरुशा पहले ही लू फैंग से काफ़ी ज़्यादा मना करता है इस चीज़ के लिए, बट लू फैंग कहता है कि तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आफ्टर ऑल ये एक फ्रेंडली बैटल है। मोरुशा बस अपनी टेन परसेंट एनर्जी का इस्तेमाल करता है एंड उसके अंदर भी वो अपनी डिवाइन पावर्स को बर्न नहीं करता। वही जो लू फैंग होता है वो पूरा ऑल आउट चला जाता है, वो अपनी ब्लड शैडो लाइफ ब्लेड से एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल अटैक प्रिपेयर करता है। इस अटैक के अंदर लगभग लगभग उसने अपनी पूरी जान लगा दी थी, बट इतना ज़्यादा पावरफुल अटैक होने के बाद भी ये जो अटैक था, इस अटैक को जो मोरुशा था उसने बहुत ज़्यादा कैजुअली अपने पाम से रोक दिया था। जो लू फैंग की वो जो स्वॉर्ड लाइट थी उसने बस लू फैंग के हाथों के अंदर एक छोटा सा मतलब ऐसे टच कर पाया था, एक खरोच भी नहीं बना पाया था। इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मोरुशा कितना ही ज़्यादा पावरफुल है। लू फैंग का एक full power all out attack भी मोरुशा के हाथों के अंदर एक छोटा सा क्रैक भी क्रिएट नहीं कर पाया। जो लू फैंग होता है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। वही जो मोरुशा होता है उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके मास्टर रुक क्यों गए, बट जो लू फैंग होता है वो स्माइल करते हुए कहता है कि मुझे ब्रेक थ्रू किए हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है एंड ये जो अटैक था ये ऑलरेडी मेरा स्ट्रॉन्गेस्ट अटैक था। वही मोरुशा इस चीज़ को सुनने के बाद थोड़ा सा मोरुशा को अजीब सा फील होता है। वो लू फैंग की तरफ देखते हुए कहता है मास्टर मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपके बीच में और मेरे बीच में इस वक्त कोई भी कंपैरिजन नहीं है। मुरुशा को ऐसा लग रहा था मन ही मन की जो लू फैंग है, वो अभी मुरुशा को काफ़ी ज़्यादा डांटने वाला है। इसलिए जो मुरुशा होता है, वो अपना मुँह लटका के नीचे खड़ा हो जाता है। बट जो लू फैंग होता है, वो मुरुशा से कुछ नहीं कहता। वो बस इतना कहता है कि आफ्टर ऑल तुम एक सेक्टर बीस्ट एंड मैं काफ़ी अच्छी तरीके से जानता हूँ मेरे बॉडी के अंदर और तुम्हारे बॉडी के अंदर ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। एक ऑर्डिनरी कल्टीवेटर कभी भी एक सेक्टर बीस्ट के लेवल के ऊपर नहीं पहुँच सकता। जो सेक्टर बीस्ट होता है, वो पैदाइशी काफ़ी ज़्यादा मज़बूत होता है एंड उनकी बॉडी रिफाइनिंग मेथड्स भी कुछ अलग ही होती है। एक्चुअल में देखा जाए तो जो मोरुशा है, उसका कोई बॉडी रिफाइनिंग मेथड नहीं है। वो बस खाता रहता है, पीता रहता है एंड सोता रहता है। वही जो लू फैंग होता है, वो मोरुशा से पूछता है कि तुम्हारे जो बॉडी रिफाइनिंग मेथड्स है, वो मेरे मेथड से इतने ज़्यादा पावरफुल कैसे है? क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुम किस तरीके से ट्रेन करते हो अपने आप को? मोरुशा जब ये सब चीज़ें सुनता है तो उसे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। वो कहता है, मास्टर, ये बॉडी रिफाइनिंग मेथड्स क्या होता है? तभी जो लू फैंग होता है वो कहता है कि जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे जो नॉर्मली प्रैक्टिशनर्स होता है, उनका जो सबसे बेसिक कॉम्प्रहेंशन होता है, वो अपने डिवाइन पावर्स को बढ़ाता है। उसी तरीके से जो वर्ल्ड बीस्ट का मोस्ट बेसिक कंपोनेंट है, वो है पावर ऑफ़ वर्ल्ड बीस्ट जो नॉर्मल प्रैक्टिशनर्स होता है, वो डिवाइन पावर्स की मदद से अपनी डिफेंस लेवल, अपनी स्ट्रेंथ और अपनी स्पीड को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाता है। एंड इसी चीज़ को बोलते हैं बॉडी रिफाइनिंग। एंड एक और दूसरा तरीका ये होता है कि वो अपनी डिवाइन बॉडी को कल्टीवेट करते हैं, जिसके अंदर वो अपनी बॉडी को एक सीक्रेट ट्रेजर की तरह फिर एक वेपन की तरह बनाते हैं। जो मुरुशा होता है वो छोटा सा मुँह बनाते हुए लू फैंग की तरफ़ देखते हुए कहता है, मास्टर मुझे किसी भी रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं है, मैं बस ओरिजिन ऑफ़ डिस्ट्रक्शन के परसेप्शन को बारे में सोचता हूँ एंड मेरे वर्ल्ड बीस्ट पावर को मैं उसके स्ट्रक्चर को चेंज करता हूँ, इसके कारण मैं अपनी पूरी की पूरी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बना पाता हूँ। बट मास्टर मेरा ये जो मेथड है ये आपके लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है, because after all मैं एक वर्ल्ड बीस्ट हूँ, मेरे बॉडी के अंदर अपना खुद का एक वर्ल्ड है। इस मेथड के अंदर अपनी बॉडी के अंदर जो वर्ल्ड है वो और ज़्यादा एक्सपेंड होता है। लू फैंग ये सारी चीज़ें समझ रहा था, वो समझ रहा था कि उसके बॉडी के अंदर कोई भी वर्ल्ड नहीं है। बट स्टिल अभी लू फैंग को काफी सारी कंफ्यूजन थी, तो इसलिए वो मुरुशा से कहता है कि वो अपनी टेक्निक को लू फैंग के सामने परफॉर्म करके दिखाए कि आखिर जो मुरुशा है वो किस तरीके से अपना कॉम्प्रहेंशन करता है। मुरुशा तुरंत अपने दोनों हाथों को फैला देता है। वो जैसे ही अपने दोनों हाथों को फैलाता है, आसपास की जो एनर्जी होती है वो काफी ज्यादा तेजी से उसकी तरफ आना स्टार्ट हो जाती है। ऐसा लग रहा था कि जैसे पूरी तरीके से तूफान आ गया हो। मुरुशा हँसते हुए लू फैंग की तरफ दिखता है और कहता है, मास्टर ध्यान से देखना, ये मेरा बॉडी रिफाइनिंग मेथड है। तुरंत चारों तरफ से काफी सारी पावरफुल एनर्जीज एक जगह पे आके इकट्ठा होने लग जाती है एंड एक काफी ज्यादा पावरफुल बॉल बनता है। ये जो भी प्रोसेस था ये दिखने में काफी ज्यादा सुंदर देखने के लिए मिल सकता था। वैसे ये प्रोसेस था तो काफी ज्यादा खतरनाक, स्टिल ये देखने में काफी ज्यादा ब्यूटीफुल। एक तरीके से जो मुरुशा था वो अपनी मोस्ट बेसिक स्ट्रक्चर्स के अंदर कुछ चेंजेस करता था, जिसके थ्रू अब वो अपनी पूरी की पूरी बॉडी को पावरफुल बनाता था। प्रोसेस के अंदर तुम्हें अपने बॉडी के ऊपर कोई भी रिसोर्सेज वगैरह खर्च करने की नीड नहीं होती, बस वर्ल्ड बीस्ट की पावर को कुछ कॉम्बिनेशंस के अंदर डिवाइड करना होता है। एक तरीके से लू फैंग के मेथड के कंपैरिजन के अंदर काफी ज्यादा अच्छा था। लू फैंग मुरुशा की तारीफ करते हुए कहता है, ये सही में लाजवाब है। मैंने सुना तो था कि कुछ एशियन गॉड्स है जिनके पास काफी ज्यादा एक्सट्रीमली मिस्टीरियस डिवाइन बॉडीज है, एंड मुझे लगता है कि उनकी जो डिवाइन बॉडीज है वो कुछ कुछ तुम्हारी तरह ही होंगी। एक्चुअल में जो लू फैंग था उसने मास्टर जाओशेंग की और डोंगडोंग रिवर के इंटेलिजेंस के अंदर से कुछ इन्फॉर्मेशन रिकॉर्ड्स पड़े थे, जिसके थ्रू लू फैंग को पता चला था कि ऐसे टाइप की भी कुछ बॉडी रिफाइनिंग मेथड्स एग्जिस्ट करती है। बट इस तरीके की जो मेथड्स होती है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस होती है and even god king level के इनहेरिटेंस के अंदर भी मिलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लू फैंग होता है वो मोरुशा की कॉपी करने लग जाता है। वो एक बार उसके मेथड से अपना कॉम्प्रहेंशन करना चाहता था। एंड जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता हुआ कि जो लू फैंग है उसके पास भी परफेक्ट डिवाइन बॉडी है। भले ही लू फैंग के बॉडी के अंदर कोई यूनिवर्स नहीं है, बट जो लू फैंग है क्योंकि वो परफेक्ट डिवाइन बॉडी है तो वो अपने आप को मोरुशा के अंदर कन्वर्ट कर सकता है। यानी कि सबसे पहले वो खुद मोरुशा बन जाता है, जिसके कारण कुछ सेवेंटी परसेंट उसकी जो बॉडी होती है वो मोरुशा की तरह बन जाती है अंदर से लेके बाहर तक। एंड फिर वो मोरुशा के उसी सेम टेक्निक को कॉपी करने की कोशिश करता है। जब मोरुशा लू फैंग को इस तरीके से देखता है तो वो काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। वैसे तो जो मोरुशा था उसे बहुत पहले से पता था कि जो उसकी मास्टर की डिवाइन पावर्स है वो एक्चुअल में सेक्टर बीस्ट पावर के अंदर भी कन्वर्ट हो सकती है। बट भले जो उसके मास्टर है वो उसकी तरह बनने की कितनी कोशिश क्यों ना कर ले, उन दोनों की बॉडी दिखने में सेम हो सकती है बट अंदर से वो पूरी तरीके से डिफरेंट है। मोरुशा लू फैंग को काफी ज्यादा ध्यान से देख रहा था एंड फिर वो लू फैंग की तरफ देखते हुए कहता है, मास्टर एक छोटी सी गलती के कारण काफी बड़ा दिक्कत हो सकता है। वही जो लू फैंग होता है वो स्माइल करते हुए कहता है कि in terms of origin of destruction मैं तुम्हारे जितना एडवांस नहीं हूँ, ना मैं तुम्हारे जितना परफेक्ट हूँ। जो लू फैंग था उसका रिलम अभी भी काफ़ी ज़्यादा वीक था, इसलिए वो मोरुशा को पूरी तरीके से कॉपी नहीं कर पा रहा था। एंड दूसरी साइड उसकी और लू फैंग की बॉडी पूरी तरीके से अलग थी। एक्चुअल में जो रिलम होता है वो किसी की भी बॉडी का एक कोर होता है, रिफाइन करके किसी की भी बॉडी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनती है। उसके बाद जो लू फैंग होता है वो रुक जाता है, वो आसमान के अंदर देखता है। आसमान के अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़ा बॉल क्रिएट हो चुका था जिसके अंदर एनर्जी कलेक्ट हो रही थी, सेक्टर बीस एनर्जी। अल्टॉट ये दिखने में कुछ कुछ मोरुशा की तरह ही दिख रहा था, बट ये पूरी तरीके से अनस्टेबल था एंड ये किसी भी वक्त कोलैप्स कर जाता। जब मोरुशा ये सारी चीजें देखता है तो उसे अपने मास्टर के लिए थोड़ा सा बुरा लग रहा था, क्योंकि जो मोरुशा था वो अपने मास्टर की कोई भी मदद नहीं कर सकता था। मोरुशा बस खाते रहता था, पीते रहता था एंड मजे करता था एंड इसी तरीके से उसका कल्टीवेशन भी हो जाता था। लेकिन वही दूसरी तरफ जो लू फैंग था उसे हर एक छोटी छोटी चीज करने के लिए सीक्रेट मेथड्स की नीड पड़ती थी, उसे अपने बॉडी के ऊपर छोटे छोटे काम करने पड़ते थे। इस वक्त जो मोरुशा था वो बस काफ़ी ज़्यादा होपलेस तरीके से लू फैंग को देख रहा था। लू फैंग मोरुशा की तरफ देखते हुए कहता है कि तुम अभी जा सकते हो। जिसके बाद जो लू फैंग होता है वो मोरुशा को स्टार टावर के बाहर फेंक देता है। मोरुशा को बाहर फेंकने के बाद जो लू फैंग था वो ऊपर वो बड़े से गोले की तरफ देख रहा था, जो कि सेक्टर बीस एनर्जी थी, क्योंकि लू फैंग ने कुछ टाइम पहले क्रिएट की थी। लू फैंग कहता है ये जो तरीका है ये सही में काफी ज्यादा खूबसूरत है एंड शायद से ये वन ऑफ the best तरीका होगा एंटायर origin Continent के अंदर अपने आप को ट्रेन करने का। लू फैंग इस चीज को थोड़ा सा और सही करने की कोशिश करता है, लेकिन कुछ ही टाइम के अंदर लू फैंग को ऐसा फील होता है कि वो ये जो भी कर रहा है ये पूरी तरीके से गलत है, इसका स्ट्रक्चर पूरी तरीके से गलत हो चुका है। लू फैंग इस वक्त पूरी तरीके से अकेला था स्टार टावर के अंदर, तो इसी तरीके से वो अपने दिमाग को दौड़ाता रहता था, वो कुछ न कुछ उटपटांग सी चीजें करता रहता था, हर उस पॉसिबल वे का कोशिश करता था जिसके थ्रू वो अपने डिवाइन पावर स्ट्रक्चर को अलग कर सके। काफी ज्यादा लंबे टाइम तक कोशिश करने के बाद लू फैंग एक चीज काफी अच्छे तरीके से समझ चुका था कि जो लू फैंग का रिलम है अभी भी वो अभी भी काफी ज्यादा कमजोर है। लू फैंग अभी अभी चौस रिलम के अंदर पहुंचा है। इससे पहले लू फैंग कुछ और ट्राई करे, लू फैंग को सबसे पहले अपने ऊपर थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। इसलिए अपने रिलम को मजबूत करने के लिए जो लू फैंग होता है वो तुरंत स्टार टावर के एक दूसरे फ्लोर के अंदर हम लोगों को काफ़ी सारे स्पेशल क्रिएचर्स देखने के लिए मिल सकते थे। ये सारे के सारे चॉस क्रिएचर्स थे। एंड आप लोगों को याद होगा कि लू फैंग ने इन सारे क्रिएचर्स को चॉस ऑफ रून्स के अंदर से पकड़ा हुआ था। ये दिखने में काफ़ी ज़्यादा छोटे छोटे थे, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे। लू फैंग इन्हीं चॉस लेयर के क्रिएचर्स को वापस से स्टडी करने लग जाता है। लू फैंग ने इन सबको जिंदा रखा था, इनके अंदर दिमाग तो होता नहीं था, तो लू फैंग जब तक इन्हें थोड़ा मोड़ा चॉस एनर्जी, चॉस पावर्स वगैरह खिलाते रहता था तो ये लोग जिंदा रहते थे। लू फैंग अपने आप से कहता है कि जब मैं इन क्रिएचर्स को समझने की कोशिश करता हूँ तो मेरे हिसाब से ये जो पहला क्रिएचर है ये पूरी तरीके से सिल्वर वाटर ड्रॉपलेट से बना हुआ है। इसके अंदर कुल मिला के 120 drop of silver water droplets है। अगर लू फैंग उन सारे के सारे 120 सिल्वर ड्रॉपलेट्स को अलग कर देता है एंड उसके बाद उसका स्ट्रक्चर चेंज करने की कोशिश करता है तो वो आपस में चिपकते ही नहीं थे, चाहे लू फैंग कितनी ही कोशिश क्यों ना कर ले। यानी कि एक तरीके से जो लू फैंग था उसने पहले तो उस क्रीचर को पूरा तोड़ मरोड़ दिया था एंड उसके बाद वो उसे वापस से जोड़ने की कोशिश करता कुछ अलग तरीके से, बट ये चीज़ नहीं हो रही थी। लू फैंग काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है लेकिन उसके बाद भी ये कुछ भी नहीं हो रहा था। लू फैंग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो कहता है ये पूरी तरीके से इंटीग्रेटेड क्यों नहीं होता। लेकिन फिर लू फैंग सोचता है कि कहीं ये इसलिए तो नहीं क्योंकि जो लू फैंग है उसने अभी तक इन लोगों का पूरी तरीके से एसेंस को स्टडी नहीं किया। फिर उसे ऐसा फील होता है कि मे बी अगर वो एसेंस को स्टडी कर लेगा तो शायद से वो हंड्रेड परसेंट इसके अंदर परफेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है। उसके बाद जो लू फैंग होता है वो वापस से उस सिल्वर ड्रॉपलेट की तरफ देखता है, वो कहता है ये स्ट्रक्चर तो काफी ज़्यादा सिंपल है, क्या इस स्ट्रक्चर के अंदर अभी भी कोई चीज़ ऐसी है जो देखने लायक हो। लू फैंग के पास काफी सारे क्रिएचर्स थे। जो सबसे बड़ा क्रिएचर था लू फैंग के पास वो कम से कम ten thousand ninety one silver droplet से बना हुआ था। उसके बाद जो लू फैंग होता है वो बस कैजुअली एक पानी के ड्रॉप को और ज़्यादा मसल देता है एंड उसका पूरा चूरा कर देता है। वो पूरी तरीके से एक सिल्वर कलर के मिस्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। लू फैंग का फेस से एक्सप्रेशन थोड़ा सा चेंज होता है, उन्हें कुछ रियलाइज होता है, उसे फील होता है कि इसके अंदर मटेरियलाइजेशन ऑफ चॉज लॉ है। ये चीज़ लू फैंग को पहले समझ नहीं आई थी एंड अभी जाके समझ रही थी। लू फैंग कहता है कि इसके अंदर काफ़ी सारे कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसे कि चॉज ऑफ गोल्ड के, चॉज ऑफ वाटर के, चॉज ऑफ स्पिरिचुअलिज्म के। लू फैंग को अगर इन सारी चीज़ों को सीखना है बनाना तो उसे बस कुछ चॉज को मटेरियलाइज करना पड़ेगा, उसके बाद वो डायरेक्टली बाकी के प्रोसेस को कॉपी कर सकता है। ये जो सिल्वर ड्रॉपलेट्स के अंदर लॉ ऑफ चॉज था वो पूरी तरीके से मटेरियलाइज था एंड ये एक तरीके से दिखने में जिंदा लगता था। लू फैंग इन सारी चीज़ों को समझने के लिए वापस से स्टार्टिंग के अंदर जाता है, यानी कि वो ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर जाता है। ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर जाने के बाद लू फैंग ओरिजिनल यूनिवर्स को अंदर से देखता है, जहाँ पे आप लोगों को याद होगा जब लू फैंग लास्ट टाइम गया था तो वहाँ पे एक कॉइलिंग ड्रैगन था एंड वही लू फैंग को एक रिवर भी देखने के लिए मिली थी। एंड ये सारी चीजें और कुछ नहीं बल्कि avenue of origin of life था। लू फैंग उस ड्रैगन को डिफरेंट डिफरेंट एंगल से देखता है एंड हर एंगल से लू फैंग को ये जो चीज़ थी डिफरेंट लग रही थी। काफी टाइम तक जो लू फैंग होता है वो इसी तरीके से कॉम्प्रहेंशन वगैरह करता रहता है एंड काफी टाइम के बाद उसको रियलाइज होता है कि एक्चुअल में इस चीज़ का जो कोर है वो एक तरीके से कंप्लीट लॉ ऑफ चॉज है। साथ ही साथ इसके अंदर स्पिरिट ऑफ लाइफ इंटीग्रेटेड है, यानी कि इसके अंदर की जो स्पिरिचुअलिटी थी वो इतनी ज़्यादा हाई नहीं थी बट स्टिल इसके अंदर थी। एंड यही वजह थी कि ये जो वाटर का ड्रॉपलेट था उसके अंदर हम लोगों को मतलब भले ही ये पूरी तरीके से मटेरियलाइज हो लेकिन फिर भी उसके बाद ये जिंदा लगता था। ऐसा लगता था कि इसके अंदर जिंदगी है, इसके अंदर लाइफ है। एंड इस मटेरियलाइज चॉज के अंदर ये जो स्पिरिचुअलिटी थी इसी के कारण ये थोड़ा बहुत ज़िंदा लगता था। इसके बाद लू फैंग इसके बारे में और समझने की कोशिश करता है, लेकिन नहीं समझ पाता। लू फैंग अपने आप से कहता है कि उसका जो रिलम है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, उसे अभी भी स्पिरिचुअल पाथ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम करना बाकी है। उस कॉइलिंग ड्रैगन की तरफ़ देखता है और उनसे कॉम्प्रहेंड करता रहता है। लू फैंग को समझ चुका था कि जब वो उस silver light water droplet creature के अंदर अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर पाएगा, तब जाके ऐसा हुआ कि उसने लाइफ स्पिरिचुअलिटी के ऊपर छोटी मोटी अचीवमेंट की हो। गाइस मैं आप लोगों को ज़्यादा डिटेल के अंदर नहीं बता रहा है ये सारे चैप्टर्स, because इन सारे चैप्टर्स के अंदर राइटर ने काफ़ी ज़्यादा माल मसाला भरा है एंड इवन इस माल मसाले को पढ़ते पढ़ते मेरा खुद का दिमाग खराब हो जाता है। बट आगे के चैप्टर्स अच्छे हैं, don't worry. इसी तरीके से एक के बाद एक दिन बीतते रहता है। लू फैंग की नज़रों के अंदर वो जो ड्रैगन था उसी ड्रैगन के अंदर स्पिरिचुअल इन्फॉर्मेशन थी। लू फैंग लगातार अपने कॉम्प्रहेंशन की मदद से इन सारी की सारी स्पिरिचुअल इन्फॉर्मेशन को ऑब्जर्व करता रहता है और उसकी अंडरस्टैंडिंग जो होती है वो और ज़्यादा डीप होती जाती है स्पिरिचुअलिटी को लेके। लू फैंग को पता नहीं चलता कि उसे कितना टाइम बीत चुका है इस तरीके से कॉम्प्रहेंशन करते हुए। लू फैंग ऑलरेडी काफी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग एक्यूमुलेट कर चुका था स्पिरिचुअलिटी के बारे में एंड अभी उसे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था कि अभी वो इन सारी की सारी पानी के बूंदों को आपस में मर्ज कर पाएगा, वो इस चीज़ को ट्रांसफॉर्म कर पाएगा। फाइनली जो लू फैंग था वो इन सारे के सारे सिल्वर वाटर ड्रॉपलेट्स को मर्ज कर पा रहा था, वो इन सारी चीज़ों को सक्सेसफुली ट्रांसफॉर्म कर पा रहा था। एंड लू फैंग के पास अभी इतनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग आ चुकी थी कि वो इन वाटर ड्रॉपलेट्स को किसी पावरफुल मूव के अंदर या फिर किसी वेपन के अंदर मटेरियलाइज कर सकता था। जैसे कि अगर वो इन सारे के सारे वाटर ड्रॉपलेट्स को किसी स्वॉर्ड लाइट के अंदर कन्वर्ट करता है तो उसकी जो पावर होगी और स्पीड होगी वो योंग हू से भी ज़्यादा पावरफुल होगी कि सिटी लॉर्ड मेंशन के अंदर है। इवन योंग हू के पास तो इन्फिनाइट डिवाइन बॉडी भी है। इस चीज़ से आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये सिल्वर वाटर ड्रॉपलेट्स कितने ही ज़्यादा पावरफुल है। जिसके बाद जो लू फैंग होता है वो और ज़्यादा इन क्रीचर्स के ऊपर स्टडी करता है। लू फैंग ज़्यादा से ज़्यादा वाटर ड्रॉपलेट्स को एक साथ मर्ज करने की कोशिश करता है। वो पहले हज़ार, फिर दो हज़ार, फिर दस हज़ार, फिर एक लाख, फिर मिलियन, ऐसे करके इन सारे के सारे वाटर ड्रॉपलेट्स को आपस में मर्ज कर रहा था। एंड जैसे जैसे ये आपस में मर्ज हो रहे थे इसके अंदर से निकलने वाली जो स्पिरिचुअलिटी थी वो और ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। फाइनली जो लू फैंग था उसने लगभग लगभग हंड्रेड मिलियन ड्रॉप्स को एक साथ मर्ज कर दिया था। ये जो वन हंड्रेड मिलियन ड्रॉपलेट्स है वो एक दूसरे से काफी अच्छी तरीके से मर्ज हो चुके थे। इवन अगर लू फैंग इस चीज को डिस्ट्रॉय करना चाहता था फिर भी उसे काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो इस सिल्वर रिवर को अपने एक हाथ से काफी ज्यादा पावरफुल मूव करके इसके ऊपर ट्राई करता है एंड उसका ये जो सिल्वर स्लैश होता है वो उस सिल्वर रिवर को दो हिस्सों में काट देता है। भले ही वो जो सिल्वर रिवर थी जो कि लू फैंग ने उन वाटर ड्रॉपलेट से बनाई थी वो दो हिस्सों के अंदर बढ़ चुकी हो, बट स्टिल ये काफी ज्यादा टॉट थी। लू फैंग समझ चुका था कि ये जो सिल्वर रिवर है इसकी जो स्ट्रेंथ है वो लगभग लगभग किसी भी न्यूली प्रमोटेड चॉज रिलम के मास्टर जितनी है। अगर लू फैंग इसके अंदर वाटर ड्रॉपलेट्स की संख्या बढ़ाता है तो डेफिनेटली ये जो चीज़ है वो और ज़्यादा पावरफुल हो जाएगी। लू फैंग कंटिन्यूसली और वाटर ड्रॉपलेट्स को ऐड करता रहता है और मर्ज करता रहता है। इसी तरीके से कम से कम one trillion, two trillion, three trillion and Lu Feng add करता रहता है। इन सब चीज़ों को बस आप रैंडमली आपस में मर्ज नहीं करा सकते। इसके लिए आप लोगों को एंडलेस नॉलेज की ज़रूरत है, आपको एंडलेस अंडरस्टैंडिंग की नीड होती है स्पिरिचुअल ऑफ लाइफ की, वरना अगर बस इन्हें मर्ज करने का ही काम होता तो ये चीज़ लू फैंग पहले भी कर चुका होता। लू फैंग की सिल्वर रिवर थी वो ऑलरेडी हंड्रेड ऑफ किलोमीटर की लंबी चौड़ी हो चुकी थी एंड वो पूरी की पूरी स्टार टावर के अंदर बह रही थी। सडनली वो पूरी की पूरी जो सिल्वर रिवर होती है वो एक सिल्वर कलर के नाइफ के अंदर चेंज हो जाती है एंड ये जो सिल्वर कलर का नाइफ था ये लगभग लगभग थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर का था। ये फिलहाल नॉर्मल पोजीशन के अंदर था। ये कितना भी बड़ा है फिर कितना भी छोटा हो सकता है, क्योंकि लू फैंग के पास परफेक्ट डिवाइन बॉडी है। तो भले ये जो पानी का नाइफ है जो कि hundred of millions of kilometre का, बट लू फैंग इसे छोटा सा कर सकता था एंड इसे कॉम्पैक्ट भी कर सकता था। यही फायदा होता है परफेक्ट डिवाइन बॉडी का, तुम्हारे अटैक्स, तुम्हारी बॉडी वो कितनी भी ज्यादा बड़ी या फिर कितनी भी ज्यादा छोटी हो सकती है, बट उसके अंदर की जो पावर होगी वो सेम ही होगी। लू फैंग को फाइनली इन सब चीजों के अंदर एक स्कोप देखने के लिए मिल सकता था। बहुत ज्यादा टाइम से वो आगे नहीं बढ़ पा रहा था, लेकिन अभी उसे फील हो रहा था कि वो आगे बढ़ रहा है। अगर इस तरीके से चलता रहा तो वो जल्दी चौथ रिलम के इंटरमीडिएट लेवल तक पहुंच जाएगा। जो टॉप चौथ रिलम के एक्सपर्ट्स है वो ऑलरेडी जुजुआंग हाउ जितने पावरफुल है, जिन लोगों ने ऑलरेडी गॉड किंग लेवल के एच तक लगभग लगभग टच कर ही लिया है। जब आप लगभग लगभग 99% branches of origin of avenue को मास्टर कर लेते हो और बस लास्ट बॉटम नाइक बच जाता है, तब ऐसा समझ लेना कि आप पीक ऑफ चौज रिलम के ऊपर हो। और जो लिन यिन हाउ था वो भी इसी लेवल के ऊपर था। नॉर्मल सर्कमटेंसेस के अंदर देखा जाए तो पीक ऑफ चौज रिलम है वो ऑलरेडी स्ट्रॉन्गेस्ट लेवल है चौज रिलम का, सेकंड या फिर थर्ड रेट कंट्रीज के अंदर। इवन ये जो चौज रिलम के वॉरियर्स होते थे इनके पास इस तरीके की स्पेशल सीक्रेट टेक्निक्स होती थी जिसके अंदर इवन वो गॉड किंग लेवल के अटैक्स को भी परफॉर्म कर सकते थे। इवन जो लू फैंग की लेजेंडरी टेक्निक है will power वाली, वो भी आप एक लेजेंडरी टेक्निक समझ सकते हो जो कि गॉड किंग लेवल का सीक्रेट मैटर है। एक्चुअल में ये सारे जो मैटर्स होते हैं वो वैसे तो पास ऑन किए जाते हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कम लोग होते हैं जो कि इन सारी चीज़ों को कॉम्प्रहेंड कर पाते हैं। एंड लू फैंग ने ये जो लेजेंडरी टेक्निक थी ये बस वो ट्रू गॉड था तभी पूरी तरीके से कॉम्प्रहेंड कर ली थी। एंड वो बात अलग है कि लू फैंग ने ये कहीं से ढापी भी नहीं थी, ये लेजेंडरी टेक्निक उसने खुद बनाई थी। इसके बाद वो जो नाइफ लू फैंग ने बनाया था वो सिल्वर नाइफ से आसमान के अंदर एक चीरा लगाता है। एंड जो चीरा होता है ये इतना ज़्यादा पावरफुल लग गया था कि इसके अंदर लगभग लगभग लू फैंग ने बस ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट अपने पावर का इस्तेमाल किया था, बट स्टिल ये जो चीरा था इसने पूरी तरीके से स्पेस को फाड़ दिया था। लू फैंग अपनी इस रिजल्ट से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई था। ये चीरा लगाने के बाद वो सारे के सारे वो जो नाइफ था वो पूरी तरीके से बिगड़ चुका था एंड वो लगभग लगभग दस करोड़ से भी ज़्यादा ड्रॉपलेट्स के अंदर कन्वर्ट हो गया था। बट लू फैंग इन सारे ड्रॉपलेट्स की तरफ स्माइल करते हुए देखता है। सारे के जो 1.2 बिलियन वाटर ड्रॉपलेट्स लू फैंग इन्हें वापस से ट्रांसफॉर्म करा सकता था। लू फैंग इन्हें मर्ज करना जानता था। लू फैंग अपने दिमाग की मदद से इन्हें किसी भी शेप के अंदर मर्ज कर सकता था। कुछ ही टाइम के अंदर लू फैंग का जो स्टार टावर था उसके अंदर एक बहुत बड़ी वास्ट सिल्वर ओशन हम लोगों को देखने के लिए मिल सकती थी। भले ये जो लू फैंग की सिल्वर ओशन थी ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी, लेकिन इसके कुछ फ्लॉज भी थे, जैसे कि इसका एनर्जी कंजम्पशन बहुत ज़्यादा था, ये अंधा एनर्जी चूसती रहती थी। फॉर्चुनेटली जो लू फैंग का स्मॉल यूनिवर्स था यानी कि मिनिएचर यूनिवर्स के अंदर endless supply of chaos divine power थी, तो लू फैंग आराम से इस सिल्वर रिवर को मेंटेन कर पाता था। इसका सेकंड फ्लॉ ये था कि ये जो सिल्वर वाटर ड्रॉपलेट्स थी ये कोई डिवाइन पावर नहीं थी, तो ये किसी भी डिवाइन वेपन को ड्राइव नहीं कर सकती थी, ना कि सीक्रेट ट्रेजर्स को। जैसे कि डिवाइन पावर्स के थ्रू आप सीक्रेट ट्रेजर्स एंड बाकी सारी चीज़ों को चला सकते हो, यूज़ कर सकते हो, वो एज अ फ्यूल की तरह काम करती है। बट ये सारी की सारी जो वाटर ड्रॉपलेट्स है ये अपने आप में एक अलग चीज़ थी। लू फैंग अपनी बॉडी को तीन चार हिस्सों के अंदर डिवाइड कर देता है, यानी कि वो अपने तीन चार इनकार्नेशंस और बना दे एंड इन सारे इनकार्नेशन है वो यही सारा सेम काम करवा रहा था। वो इन सिल्वर वाटर ड्रॉपलेट्स को कॉम्प्रहेंड करता रहता है। मान लीजिए लू फैंग होता है वो लगभग लगभग थ्री हंड्रेड से ज़्यादा ब्लेड लाइट्स को बना लेता है। यहाँ पे एक ही ब्लेड लाइट इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि वो ऑलरेडी चौज रिलम के इनिशियल स्टेज तक या फिर मेडियोकर स्टेज तक जा सकती थी। वही लू फैंग ने इस वक्त 300 से ज़्यादा ह्यूमन ब्लेड लाइट्स को बना लिया था। एक्चुअल में जो लू फैंग था उसने अपनी बॉडी को रिफाइन करने के लिए एक नया रूट ढूंढ लिया था। उसकी मदद से वो अपने बॉडी को लगभग लगभग थाउजेंड्स ऑफ वेज के अंदर ट्रांसफॉर्म कर सकता था। एक तरीके से वो जो सिल्वर रिवर लू फैंग ने क्रिएट की थी उसने उसके अपने बॉडी के अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया था। लू फैंग अभी अभी बस चौज रिलम के अंदर पहुंचा था। इवन उसने ग्रेट डाउ के ब्रांचेस को कॉम्प्रहेंड भी नहीं किया था। पर स्टिल जो लू फैंग था वो किसी भी ऑर्डिनरी चौज रिलम के एक्सपर्ट से काफी ज्यादा पावरफुल हो चुका था। इवन लू फैंग के पास इतनी ज्यादा पावर आ चुकी थी कि Lu Feng even top chaos realm के वॉरियर के साथ भी फाइट कर सकता था। जीत सकता है या नहीं ये नहीं बता सकता। के बाद लू फैंग के दिमाग में कोई चीज आती है एंड वो तुरंत मुरुशा को वापस से समन कर लेता है। कुछ ही टाइम के अंदर जो मुरुशा होता है वो वापस से स्टार टावर के अंदर आ जाता है। लू फैंग मुरुशा की तरफ देखते हुए कहता है कि चलो एक और बार फाइट करके देखते हैं। मुरुशा होता है वो ये चीज़ सुनने के बाद थोड़ा सा शॉक हो जाता है। वो कहता है मास्टर क्या वापस से? मुरुशा मन ही मन सोचता है कि पहली बार जब उसकी और मास्टर की फाइट हुई थी तो उसके मास्टर ने लगभग लगभग अपनी पूरी जान लगा दी थी। उसके बाद भी मुरुशा ने उसे अपने एक कैजुअल पाम से रोक लिया था एंड मुरुशा के पाम के ऊपर एक छोटा सा स्क्रैच भी नहीं आया था। एंड वो पावर डिफरेंस देखने के बाद ऑलरेडी मुरुशा ये चीज़ समझ चुका था कि उसके बीच में और उसके मास्टर के बीच में बहुत बड़ा पावर गैप है। मुरुशा लू फैंग से कहता है मास्टर मुझे नहीं लगता कि आपको मेरे साथ फाइट करनी चाहिए। मेरे साथ फाइट करके आपको डिसअपॉइंटमेंट के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा। आपको कुछ टाइम वेट करना चाहिए, आपकी डिवाइन बॉडी को और ज्यादा ग्रो होने दो, इससे पहले आप मेरे साथ कम्पीट करो। बट जो लू फैंग होता है वो मुरुशा से कहता है कि तुम्हें चिंता करने की कोई नीड नहीं है, मैं संभाल लूंगा। उसके बाद जो मुरुशा होता है वो स्माइल करता है और कहता है सिंस मास्टर अगर आप चाहते हो कि मैं आपसे कम्पीट करूं तो मैं आपसे कम्पीट करूंगा, बट मास्टर मैं पहले की तरह इस बार अपनी कोई भी डिवाइन पावर को बर्न नहीं करूंगा, ना ही मैं किसी चौज रिलम के मुंह का इस्तेमाल करूंगा। मैं आपसे बस अपनी बॉडी की मदद से फाइट करूंगा, अपनी बस लगभग लगभग टेन परसेंट स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करूंगा। लू फैंग कैजुअली स्माइल कर देता है और कहता है जो करना है करो। उसके बाद इंस्टेंटली जो लू फैंग होता है वो अपने हाथों को वेव करता है। जैसे ही लू फैंग अपने हाथों को वेव करता है वैसे हम लोग को 300 सिल्वर स्वॉर्ड लाइट देखने के लिए मिल सकती थी। हर एक स्वॉर्ड लाइट लगभग लगभग कुछ 10 फुट के आसपास थी, लेकिन एक ही स्वॉर्ड लाइट यहाँ पे लगभग लगभग मिलियंस ऑफ वाटर ड्रॉपलेट से बनी हुई थी एंड एक ही स्वॉर्ड लाइट के अंदर काफी ज्यादा दम था। तो यहाँ पे कुल मिला के 300 सिल्वर स्वॉर्ड लाइट्स थी। जो लू फैंग होता है वो मुरुशा की तरफ देखते हुए कहता है मुरुशा मुझे लगता है कि तुम्हें थोड़ा बहुत रेडी रहना चाहिए। वही जो मुरुशा होता है वो इस वक्त काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट होता है, उसे ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा था। उसकी फाइट कुछ टाइम पहले ही लू फैंग के साथ हुई थी एंड उसे भरोसा था कि इतने जल्दी लू फैंग इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं हो सकता। कुछ टाइम पहले तक जो लू फैंग था वो उसके बाल तक हिलाने के बराबर में नहीं था, तो वो अचानक से इतना ज़्यादा पावरफुल कैसे ही बन जाएगा। इसलिए जो मुरुशा था वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स था।
जब मोरुशा लू फेंग के मुंह को देखता है वो स्माइल करते हुए कहता है ये कोई फैंसी मूव लग रहा है, चमचमाता हुआ मूव, लेकिन स्टिल काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर डिवाइन बॉडी है एंड काफ़ी ज़्यादा वीक रिलम है, ये मेरा कुछ भी नहीं उखाड़ पाएगा। वही जो लू फेंग होता है वो मोरुशा की तरफ देखते हुए कहता है ये जो स्वॉर्ड टेक्निक है जो कि मैंने इस्तेमाल की है ये चॉस स्वॉर्ड टेक्निक है जो कि 300 स्वॉर्ड से बन के बनी हुई है, जो कि चॉस रिलम के है। एंड इसके अंदर इवन आर्टिस्टिक कंसेप्शन भी है origin of destruction के। जब लू फेंग डिस्ट्रक्शन ओरिजिन के बारे में सुनता है तो वो थोड़ा सा शॉक होता है। वो मनी मन कहता है क्या डिस्ट्रक्शन ऑफ ओरिजिन, क्या मास्टर ने ये डिस्ट्रक्शन ऑफ ओरिजिन मेरे से सीखा है? तुरंत कुछ ही टाइम के अंदर हम लोगों को देखने के लिए मिलता है कि वो जो 300 स्वॉर्ड लाइट्स थी वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली शार्प थी। ये आती है और डायरेक्टली मोरुशा से टकरा जाती है और एक बहुत जोर का एक्सप्लोजन सुनने के लिए मिलता है। जब ये स्वॉर्ड लाइट्स मोरुशा के काफी ज्यादा नजदीक आ गई थी, मोरुशा ने इसके अंदर डेंजर फील कर लिया था। उसने तुरंत अपने डिफेंसिव मैकेनिज्म को ऑन कर दिया था अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। बट उसके बाद भी ये सारी की सारी जो सिल्वर लाइट्स होती है वो डायरेक्टली उससे जाके टकराती है एंड जो मोरुशा होता है वो तेजी से उड़ते हुए जाता है और स्टार टावर की दीवार से जाके टकरा जाता है। मोरुशा का मुंह पूरी तरीके से उजड़ चुका था, यानी कि एक तरीके से ऐसा समझ लो जब किसी इंसान के ऊपर बम फाड़ दिया जाए तो उसकी किस तरीके की हालत हो जाती है, उसी तरीके की सेम हालत मोरुशा की हो चुकी थी। उसकी पूरी स्किन वगैरह फट चुकी थी, उसकी हड्डियां पूरी तरीके से टूट चुकी थी, वो पूरी तरीके से बहुत ज्यादा गंदी हालत में आ चुका था। इवन इतना ज्यादा खूबसूरत दिखने वाला क्रिएचर भी इस वक्त बहुत ज्यादा घिनौना दिख रहा था। इस हालत से आप समझ सकते हो कि लू फेंग का ये अटैक कितना ही ज्यादा पावरफुल होगा। बट नेक्स्ट मोमेंट के अंदर जो मोरुशा होता है वो उठ के खड़ा हो जाता है एंड जैसे ही वो चलते हुए आके आता है धीरे धीरे करके उसकी जितनी भी इंजरीज होती है वो सारी की सारी डिसअपियर हो जाती है। बट स्टिल उसके फेस के ऊपर एक हॉरर एक्सप्रेशन था। वो लू फेंग की तरफ देखते हुए कहता है मास्टर हम दोनों को लास्ट टाइम फाइट किए हुए कितना ही टाइम हुआ था, मुझे अभी भी याद है आपने अपनी पूरी ताकत लगा दी थी, उसके बाद भी आप मेरे ऊपर एक स्क्रैच नहीं बना पाए थे एंड लगभग लगभग फाइव एपॉक से ज़्यादा टाइम नहीं हुआ होगा। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? मेरी जो बॉडी है वो पूरी तरीके से लिमिट्स के ऊपर ग्रो कर चुकी है। इवन मैंने काफ़ी सारे वेरियस सीक्रेट मैटर्स को भी कॉम्प्रहेंड किया है। बट मास्टर आपने तो कुछ टाइम पहले ही अपना ब्रेक थ्रू किया था एंड आप अभी मेरे जितने पावरफुल हो चुके हो, या फिर एक तरीके से आप समझ सकते हो कि मोरुशा से भी ज़्यादा पावरफुल हो चुका है। मोरुशा को इन सब चीज़ों के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा था, वो ये सब चीज़ें बिल्कुल भी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं था। आफ्टर ऑल जो मोरुशा था वो origin of destruction से पैदा हुआ था, बट उसके जो मास्टर थे वो नॉर्मल कल्टीवेशन करते थे एंड अभी वो उसके लेवल तक पहुंच चुका है। वही जो लू फेंग होता है वो हंसते हुए मोरुशा की तरफ देखता है और कहता है मैंने तो तुम्हें बहुत पहले ही कह दिया था कि तुम काफ़ी ज़्यादा आलसी हो चुके हो, तुम पढ़ाई नहीं करते बिल्कुल भी, अगर तुम थोड़ा सा कॉम्प्रहेंशन वगैरह करोगे तो तुम काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन सकते हो, लेकिन तुम लेजी हो। जो मोरुशा होता है उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, वो अजीब सी शक्ल बनाते हुए कहता है बट मास्टर मैं किस तरीके से कॉम्प्रहेंशन कर सकता हूँ, मैं एक सेक्टर बीस्ट हूँ। बट जो मोरुशा था वो इस वक्त अपने मास्टर की ट्रू पावर्स को देखना चाहता था, इसलिए वो एक तगड़ा फेशियल एक्सप्रेशन बनाते हुए लू फेंग की तरफ देखते हुए कहता है मास्टर अभी मैं पूरी तरीके से ऑल आउट जाऊंगा, मैं अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करूंगा। अगले ही सेकंड के अंदर जो मोरुशा होता है वो अपने आसपास की वॉइड के अंदर पूरी तरीके से गायब हो जाता है। वो एक तरीके से एक डार्क एबिसेस के अंदर पूरी तरीके से चेंज हो चुका था एंड लू फेंग के चारों तरफ एक अलग सी डार्कनेस छा जाती है। जो मोरुशा होता है वो लू फेंग से कहता है मास्टर भले आपका मुंह काफी ज्यादा पावरफुल हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। इन सब चीज़ों के अंदर रिलम भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। लू फैंग मुरुशा की तरफ इस वक्त देख रहा था। जो मुरुशा था वो अपने आप में एक डार्क एबिसेस बन चुका था। जो लू फैंग होता है वो एक सेकंड के लिए भी हेजिटेट नहीं करता, वो तुरंत अपनी 300 स्वॉर्ड लाइट की पावर को उठाता है एंड उसको हवा के अंदर उन सारे ब्लेड्स को स्वंग कर देता है। तुरंत वो जो dark and twisted endless abysses था उसके सामने वो पूरी तरीके से शैटर्ड हो जाता है। एंड इवन लू फैंग का वो जो मूव था यानी कि वो सारी स्वॉर्ड लाइट्स वगैरह वो भी पूरी तरीके से बिखर जाती है। लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट पावर मोरुशा ने अपने अंदर स्वॉलो कर ली थी। इस बार मोरुशा को बस थोड़ा सा हर्ट हुआ था। लास्ट टाइम के कंपैरिजन के अंदर मोरुशा काफी ज्यादा स्टेबल था। वही जो मोरुशा होता है वो स्माइल करते हुए लू फैंग की तरफ देखता है और कहता है, मास्टर अगर आपकी स्वॉर्डमैनशिप इतनी ज्यादा पावरफुल है तो डेफिनेटली इसके अंदर काफी सारी वीकनेसेस है। मोरुशा कहता है कि जितने भी लोग होते हैं जो पावरफुल चॉज रिलम के ऊपर होता है उनका रिलम काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड होता है एंड उनके जो रिलम मूव्स होता है वो काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस होता है। मुझे डर है कि उनके सामने आपकी ये सारी जो अटैक्स है वो ज़्यादा अच्छे से काम नहीं करेंगे एंड दूसरी तरफ अगर काम कर भी गए तो ये सारे अटैक मेरे ऊपर काम नहीं करने वाले, because at the end मैं एक रिलम बीस्ट हूँ एंड मैं अपनी जान बचाना काफ़ी अच्छे तरीके से जानता हूँ। इन टर्म्स ऑफ रिलम मैं आपसे काफ़ी ज़्यादा आगे हूँ। स्टिल जो मुरुशा होता है वो कहता है कि अगर इवन उसको जिजियांग हाओ के साथ कंपेयर किया जाए तो रिलम के मामले में वो थोड़ा सा उससे पीछे है। वैसे अगर नॉर्मली देखा जाए तो जो मोरुशा है वो जिजियांग हाओ से ज़्यादा पावरफुल है, बट वो बस उसकी फाउंडेशन के कारण, क्योंकि वो एक परफेक्ट लाइफ फॉर्म है। बट रिलम के कंपैरिजन के अंदर वो जिजियांग हाओ से अभी भी काफी ज़्यादा पीछे है। चौदह रिलम के ऊपर आए हुए बस कुछ पांच एपॉक्स का टाइम हुआ है एंड उसने अभी काफी ज़्यादा लंबे टाइम से किसी भी पावरफुल ट्रेजर को अपने बॉडी के अंदर स्वॉलो नहीं किया, ना ही उसने किसी डिवाइन बॉडी को खाया है। सो नेचुरली उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है origin of Destruction के बारे में वो इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी। लू फैंग होता है वो कैजुअली अपनी मुंडी हिलाते हुए कहता है, वो कहता है मैं जानता हूँ कि मेरा जो अटैक है अगर ये अटैक मैं लॉर्ड जिजियोंग के ऊपर करूंगा तो वो बंदा ऑलरेडी इस लेवल के ऊपर पहुंच चुका है कि मुझे नहीं लगता कि मेरे इस अटैक से उसे कोई भी फर्क पड़ेगा। एंड वही अगर मैं लिन हाओ की बात करता हूँ उस बंदे को तो मेरा ये अटैक इवन टच भी नहीं कर पाएगा। तो मोरुशा होता है वो वापस से अपने नॉर्मल बॉडी फॉर्म के अंदर आ जाता है। वो लू फैंग की तरफ देखते हुए कहता है इवन अगर मैं खुद से पूछूं तो मुझे भी नहीं लगता मास्टर कि मैं लॉर्ड लिलियन को हरा पाऊंगा। आफ्टर ऑल जो लॉर्ड लिलियन है वो पीक ऑफ चॉज रिलम के अंदर है एंड इवन चॉज रिलम के अंदर उसको आप टॉप फाइव चॉज रिलम के गॉड्स के अंदर कैलकुलेट कर सकते हो। फिर लो लू फैंग होता है वो स्माइल करते हुए मुरुशा से कहता है मुरुशा ये चीज़ मत भूलो कि मुझे चौध रिलम के ऊपर आए हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। डेफिनेटली जैसे जैसे टाइम बीतेगा मैं भी पावरफुल होऊंगा और तुम भी। एक टाइम ज़रूर आएगा जब ये लोग हमारे सामने कुछ नहीं रहेंगे। अभी जो भी मैंने टेक्निक्स परफॉर्म की ये सारी की सारी सेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक्स है जिसको मैंने अपने खुद से बनाया है। पूरी तरीके से इनविजिबल और फॉर्मलेस एबिलिटीज है। जब मुरुशा ये चीज़ सुनता है कि लू फैंग ने इसे सेल्फ क्रिएटेड बनाया वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है। काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सा फील कर रहा था इस वक्त। पता था कि एक वर्ल्ड बीस्ट के अंदर और एक नॉर्मल कल्टीवेटर के अंदर काफ़ी बड़ा डिफरेंस होता है। एक जो वर्ल्ड बीस्ट होता है वो काफ़ी सारे इंसाइट्स को ऑब्जर्व करता है origin of Destruction के and definitely origin of destruction के बारे में उसकी जो अंडरस्टैंडिंग होती है वो किसी भी नॉर्मल कल्टीवेटर से काफ़ी ज़्यादा होती है एंड उसके पास काफ़ी सारी वेरियस सीक्रेट्स भी होते हैं। उसे इवन कॉम्प्रहेंड करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। बट वही दूसरी तरफ़ जो लू फैंग है, उसे कल्टीवेशन की नीड पड़ती है। बट उसके बाद भी वो इतना ज़्यादा आगे निकल गया। डेफिनेटली जो मुरुशा था, उसे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर फील हो रहा था अभी अपने मास्टर से। जो लू फैंग होता है, वो मुरुशा से कहता है कि जो टेक्निक है, इसके अंदर मैंने लगभग लगभग थ्री हंड्रेड स्वॉर्ड लाइट्स का इस्तेमाल किया था। मैं इसे डॉच कर सकता हूँ, मैं इसे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ और इसे खत्म कर सकता हूँ। अगर मैं इन थ्री हंड्रेड स्वॉर्ड लाइट्स को कन्वर्ट कर दूँ थाउजेंड्स ऑफ़ स्वॉर्ड लाइट्स के अंदर या फिर लैक्स ऑफ़ स्वॉर्ड लाइट्स के अंदर तो ये जो अटैक है ये और कितना ही ज़्यादा पावरफुल हो सकता है। जब मुरुशा ये चीज़ सुनता है कि एक्चुअल में जो उसके मास्टर है, वो इस मूव को और ज़्यादा पावरफुल बना सकता है। एंड ये जो मूव है, इसके अंदर जिस तरीके से उसने 300 स्वॉर्ड लाइट्स का इस्तेमाल किया था, वो even thousands of sword light का इस्तेमाल भी कर सकता था, या फिर लगभग लगभग मिलियंस ऑफ़ स्वॉर्ड लाइट्स का भी। जो मुरुशा होता है, उसकी ये बात सुन के पूरी तरीके से पसीने छूट जाते हैं, क्योंकि आप सोच सकते हो कि लू फैंग ने बस 300 स्वॉर्ड लाइट्स का इस्तेमाल किया था एंड इसने मुरुशा की हालत खराब कर दी थी। वो बात अलग है कि उस टाइम मुरुशा काफ़ी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट था एंड उसने अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई भी चीज़ इस्तेमाल नहीं की थी। But still at the end जो मुरुशा है वो एक सेक्टर बीस्ट है एंड उसकी पैदाइशी बॉडी काफ़ी ज़्यादा मज़बूत है। वही जो लू फैंग है उसने अभी भी चौदह रिलम के अंदर ब्रेक थ्रू किया है। एंड अगर सोचो कि मुरुशा ने गलती से भी थाउजेंड्स ऑफ़ स्वॉर्ड लाइट्स का इस्तेमाल कर लिया होता तो इवन मुरुशा किसी अपनी डिफेंसिव टेक्निक का भी इस्तेमाल करता, उसके बाद भी वो सीरियसली इंजर्ड हो जाता। फाइनली इस वक्त के बाद जो मुरुशा था उसे अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर फील हो रहा था। मुरुशा काफ़ी ज़्यादा अजीब से एक्सप्रेशन के साथ लू फैंग की तरफ़ देखता और कहता है, मास्टर, क्या आप सच्ची में इसकी पावर को दस गुना ज़्यादा बढ़ा सकते हो? लू फैंग स्माइल कर देता है और कुछ भी नहीं कहता। एंड अभी इस चीज़ का मतलब क्या है वो तो नहीं पता मुझे भी कि अभी करंट सिचुएशन के अंदर लू फैंग सही में ऐसा कुछ कर सकता है तो डेफिनेटली जो लू फैंग है वो मुरुशा के ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो गया है या फिर मुरुशा की पावर लेवल के बराबर हो चुका है। बट ये बस तभी पॉसिबल है जब लू फैंग एक्चुअल में ऐसा कुछ कर सकता है। बट लू फैंग ने मुरुशा को झटका तो दे ही दिया था 440 वोल्टेज का। जो मुरुशा था वो ऑलरेडी एक चीज़ काफ़ी तरीके से जानता था कि चाहे सेक्टर बीस कितनी ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो, बट एट the end इन सारे के सारे क्रीचर्स ने अपना राज चला के रखा है। इवन जो एक लौता सेक्टर बीस्ट है जो कि one of the most powerful sector beast है फ़र्स्ट क्लास कंट्री का, टियानमू कंट्री का, सेक्टर बीस्ट को भी किसी के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। वो पूरी तरीके से कैटेस्ट्रॉफी फैलाने यानी कि कयामत के लिए पैदा हुआ है, डिस्ट्रक्शन के लिए पैदा हुआ है। बट स्टिल उन दो एशियन कंट्रीज़ का फाउंडेशन कितना ज़्यादा पावरफुल होगा कि उसने उस सेक्टर बीस्ट को भी पोजेस करके रखा है, उन्होंने उसकी अंडरस्टैंडिंग को लिमिट करके रखा है। वो एक्चुअल में इतने बड़े क्रिएचर को और इतने ज़्यादा पावरफुल क्रिएचर को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर वो उन दो एशियन कंट्रीज़ के फाउंडेशन की बात करें तो वो उसके origin of destruction से काफ़ी ज़्यादा परे है। साथ ही साथ मुरुशा ये भी चीज़ बहुत अच्छी तरीके से जानता था कि जल्दी उसका जो मास्टर है वो एम्परर चू लीनिएज का यानी कि यहाँ एशियन कंट्री के अंदर एक गेस्ट ऑफिशियल बनने वाला है। उस टाइम उसके जो मास्टर है वो और ज़्यादा पावरफुल हो जाएँगे जैसे जैसे उन्हें रिसोर्सेज मिलेंगे। बट इस चीज़ से कहीं ना कहीं वो खुश भी था क्योंकि जितने ज़्यादा पावरफुल उसके मास्टर बनेंगे वो उतने ही ज़्यादा सेफ होता रहेगा। आफ्टर ऑल जो मुरुशा था वो किसी को भी अपना कॉम्पिटिशन नहीं मानता था। वो अगर किसी को अपना कॉम्पिटिशन मानता था तो वो था वो टियानमू कंट्री का सेक्टर बीस्ट। लू फैंग मुरुशा से कहता है कि मैं ओरिजिन ऑफ लाइफ का इस्तेमाल करूंगा ताकि मैं अपने मेथड्स को चेंज कर सकूँ वही मैं ओरिजिन ऑफ डिस्ट्रक्शन का इस्तेमाल करूंगा ताकि मैं अपनी स्पॉट मेथड्स को परफॉर्म कर सकूं। जो 300 स्पॉट लाइट था ये बस एक ट्रेलर था। लू फैंग मुरुशा को सारी चीज़ें कैजुअली बता देता है और कोई भी चीज़ नहीं छुपाता। एंड वो मुरुशा से कहता है कि भले ही उसका ये जो चॉस स्वॉर्ड है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और उसका स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड अटैक है, बट उसका जो रिलम है वो इस वक्त इतना ज़्यादा कमज़ोर है कि उसे इस अटैक को परफॉर्म करने के लिए सही में काफ़ी ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ती है। इस वक्त वो इन 300 स्पॉट लाइट्स को कंट्रोल कर पा रहा है because उसकी जो सोल है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और वो गॉड किंग लेवल तक पहुंच चुकी है, बट उसकी डिवाइन बॉडी की इतनी ज़्यादा कैपेबिलिटी नहीं है अभी भी। मुरुशा जानता था कि लू फैंग की डिवाइन बॉडी अभी ग्रो होना काफ़ी ज़्यादा बाकी है। जैसे जैसे उसकी डिवाइन बॉडी ग्रो होगी वैसे वैसे उसके मूव्स और ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे। फिलहाल इस वक्त लू फैंग के लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो थी, थी कि उसे अपना रिलम को और ज़्यादा इंप्रूव करना था। मुरुशा लू फैंग की तारीफ करते हुए कहता है कि मास्टर आपके जो मेथड्स है चेंज होने की ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, अभी आपने बस शुरुआत की है, अगर आप इसी तरीके से कंटिन्यूसली ग्रो होते रहे तो इस चीज़ के अंदर सही में काफ़ी ज़्यादा ग्रेट पोटेंशियल है। लू फैंग कहता है हाँ तुम सही कह रहे हो, आफ्टर ऑल ये बस एक प्रोटोटाइप है। लू फैंग ने जो छह स्पीशीज कलेक्ट की थी चॉस लेयर क्रिएचर्स की के अंदर से अभी तक लू फैंग ने बस एक क्रिएचर को कॉम्प्रहेंड किया था, एक क्रिएचर को पूरी तरीके से समझा था। अगर वो बाकी के और पांच क्रिएचर्स को समझ जाता है तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि लू फैंग कितना ही ज्यादा पावरफुल हो सकता है। बस एक क्रिएचर को कॉम्प्रहेंड करके जो लू फैंग है उसने कहीं ना कहीं मुरुशा को टक्कर दे दी थी। अभी भी काफी सारे ऐसे क्रिएचर्स हैं जिनको लू फैंग ने पकड़ा भी नहीं था। ये सारे जितने भी क्रिएचर लू फैंग ने पकड़े थे ये सारे के सारे ऑर्डिनरी क्रिएचर्स थे। जो क्रिएचर्स जो चॉस रिलम की स्ट्रेंथ के साथ बॉर्न होते हैं, अगर लू फैंग ने ऐसे किसी क्रिएचर को पकड़ लिया तो उसको कॉम्प्रहेंड करने के बाद डेफिनेटली जो लू फैंग की स्ट्रेंथ होगी वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। ऐसे क्रिएचर्स को ऑलरेडी काफी सारी मेजर फोर्सेस ने मिलकर पकड़ लिया है। एंड लू फैंग को भरोसा था कि यांगफेंग एशियन कंट्री के पास ऐसे काफी सारे जिंदा क्रिएचर्स होंगे। डेफिनेटली लू फैंग कोई ना कोई तरीका ढूंढ ही लेगा, जब वक्त आएगा लू फैंग उन सारे क्रिएचर्स को भी कॉम्प्रहेंड कर लेगा। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो मुरुशा की तरफ देखता है और कहता है अभी तुम जा सकते हो, तुम अपना काम कर सकते हो। एंड जो लू फैंग होता है वो वापस से क्रॉस लेग करके बैठ जाता है और प्रैक्टिस और कॉम्प्रहेंशन वापस से स्टार्ट कर देता है अपना। अगर लू फैंग अगर इस चीज़ के हिसाब से देखे कि अभी अभी वो चॉज रिलम के अंदर आया तो अर्ली पीरियड के अंदर सही में उसकी जो इंप्रूवमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा रैपिड है। वही जो मुरुशा होता है वो ऑलरेडी स्टार्ट our के बाहर आ चुका था, लेकिन इस वक्त उसे काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा था। मुरुशा को लगता था कि जो लू फैंग की विल है वही काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है एंड वो बस मुरुशा को अपनी लेजेंडरी will technique के कारण ही कंट्रोल कर पा रहा है। बट वो धीरे धीरे करके फील कर सकता था कि उसके मास्टर कितने ही ज़्यादा पावरफुल है और कितना ज़्यादा टैलेंटेड है। वो एक नॉर्मल लाइफ फॉर्म होने के बाद भी वो अपने आप को इस लेवल तक अपने आप को इम्प्रूव कर सकता है। मुरुशा को अभी ऐसा फील हो रहा था कि पहले उसके मास्टर बस उसे will technique के थ्रू ही हरा सकते थे, बट अभी वो इवन उसे नॉर्मल फाइट के अंदर भी हरा सकता है। मुरुशा अपने आप से कहता है उसे कैसे भी करके अपने आप को और ज़्यादा पावरफुल बनाना पड़ेगा, उसे कोई ना कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा। मुरुशा फिर अजीब सी शक्ल बनाते हुए कहता है बट मुझे तो नहीं पता कि किस तरीके से स्टडी करते हैं या फिर किस तरीके से कॉम्प्रहेंड करता है, मैं तो बस डिवोर करना जानता हूँ, यानी कि खाना खाना जानता हूँ कुछ पावरफुल डिवाइन बॉडीज़ को और उनको ऑब्जर्व करना जानता हूँ एंड इसी तरीके से मैं और ज़्यादा तेज़ी से इंप्रूव कर सकता हूँ। लेकिन अभी डिवाइन बॉडीज़ के लिए या फिर ट्रेजर्स के लिए भी मैं मास्टर की मदद नहीं ले सकता। मुरुशा के लिए ये सही में एक सरदर्द बन चुका था। जो मुरुशा था वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा अनहैप्पी था, जिसके बाद वो सोचता है चलो छोड़ो जाने दो, जाके थोड़े बहुत ड्रिंक वगैरह कर लेता हूँ। एंड मुरुशा बस खाना खाने के लिए जा ही रहा था, तभी अचानक से मोयो क्योंग उसकी तरफ भागते हुए आता है। मोयो किंग Morosha से कहता है, लॉर्ड लूसा लॉर्ड लूसा। मोरुशा होता है मोयो क्योंगयांग की तरफ़ देखते हुए कहता है, क्या है तेरे को अभी? वो काफ़ी ज़्यादा एनॉय हो चुका था। आफ्टर ऑल मोयो क्योंगयांग को मोरुशा ने लगभग लगभग थर्टी सेंचुरी से ज़्यादा टाइम पढ़ा दिया था, लेकिन अभी तक उसने टेन बेसिक लॉज को भी कॉम्प्रहेंड नहीं किया था। एंड लू फैंग के कंपेरिजन के अंदर देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा वाहियात था, क्योंकि जो मोरुशा था वो इनिशियल स्टेज से लू फैंग के साथ ही रहा था तो वो बाकी लोगों के बारे में इतना नहीं जानता था। हर एक दूसरे क्रिएचर को बस लू फैंग के साथ ही कंपेयर करता था। इस वक्त जो लू फैंग की ग्रोथ स्पीड है इवन उसने मोरुशा को एक सर दर्द दे दिया था, जो कि ऑलरेडी origin of Destruction के साथ बॉर्न होता है। जो मोयो किंगयांग होता है, वो हँसते हुए लूसा से कहता है, लॉर्ड लूसा, मैंने मैंने अपना फाइनली ब्रेक थ्रू कर लिया, लॉर्ड लूसा, मेरा ब्रेक थ्रू हो चुका है। मैंने फाइनली पूरी तरीके से सारे के सारे टेन बेसिक लॉज को कॉम्प्रहेंड कर दिया। ये चीज़ सुनने के बाद जो मोरुशा होता है, वो दो सेकंड के लिए पॉज हो जाता है। उसके फेस के ऊपर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं था। तीसरे सेकंड में वो मोयो क्योंगयांग की तरफ़ देखता है और कहता है तो क्या हो गया? तुमने बस टेन बेसिक लॉज को ही कॉम्प्रहेंड किया है। उसके अंदर इतना ज़्यादा एक्साइटेड होने वाली कौन सी बात है? ये तो एक छोटी सी बात है। तुम एक नंबर के उल्लू के पट्टे हो, तुमने इतना ज़्यादा टाइम ले लिया इन टेन बेसिक लॉज को कॉम्प्रहेंड करने के लिए। मोयो क्योंगयांग काफ़ी ज़्यादा खुश था इस वक्त। उसे लगा था कि शायद से लॉर्ड लूसा उसकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। बट लॉर्ड लूसा ने तो उल्टा उसकी बेइज्जती मार दी थी। एंड वो बस शांति से लॉर्ड लूसा की बातों को सुनता रहता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं जानता था कि अगर वो मुरुशा से या फिर लू फैंग के साथ कंपेयर करता है तो वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर था। स्टार्टिंग में उसे लॉर्ड लूसा इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं लगते थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे करके उसने मुरुशा के बारे में सुना था, उसे पता चल गया था कि जो मुरुशा है वो उसके मास्टर से कुछ कम नहीं है। एंड इन दोनों के कंपेरिजन के अंदर अगर ये खुद की बात करे तो वो इंडीड काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। मुरुशा मोयो क्योंगयांग की तरफ़ देखता है और कहता है, जाओ और जाके मेरे लिए कुछ खाने का प्रबंध करो। इस वक्त जो मास्टर है वो अपने रिट्रीट के अंदर है एंड उन्हें डिस्टर्ब करना ठीक नहीं होगा। जब मास्टर अपने रिट्रीट के बाहर आएँगे तब जाके तुम उनको बता देना अपने ब्रेक थ्रू के बारे में जो भी है। इसके बाद जो मोयो क्योंगयांग होता है वो अपना मुँह लटकाते हुए चला जाता है और कहता है, मास्टर मैं अभी आपके लिए कुछ खाना लेके आता हूँ। मोयो क्योंगयांग के जाने के बाद जो मोरुशा होता है उसके फेस के ऊपर एक स्माइल आ जाती है। इस वक्त जो मोरुशा था वो सही में काफी ज्यादा खुश था। वो जोर जोर से हंसता और कहता है, फाइनली फाइनली इस उल्लू के पट्टे ने अपना ब्रेक थ्रू कर लिया। इवन मैं अपनी पूरी की पूरी जिंदगी के अंदर खुद को कल्टीवेट करने में इतना ज्यादा थका नहीं जितना मैं इसको सिखाने में थक गया। फाइनली फाइनली मेरी मेहनत रंग लाई और इस उल्लू के पट्टे ने अपना ब्रेक थ्रू कर दिया। एक्चुअल में आप देख सकते हो कि मोरुशा कितना ज्यादा खुश था, बट स्टिल उसने मोयो क्योंगयांग के सामने कुछ भी नहीं दिखाया। वो ये चीज लू फैंग को बताना चाहता था, लेकिन लू फैंग इस वक्त अपने रिट्रीट के अंदर था तो वो उसे परेशान नहीं करता। सो ये चैप्टर खत्म होता है यहीं पे। होप करता हूँ कि आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। एंड अभी तक ये नोवेल खत्म नहीं हुआ, इसका एक लास्ट पार्ट अभी भी बाकी है, तो कल जो भी इसका एपिसोड आएगा वो उसका लास्ट एपिसोड होगा। एंड अगर वो लास्ट एपिसोड मैं अभी रिकॉर्ड कर लेता हूँ तो मैं यूट्यूब के ऊपर एक कम्युनिटी पोस्ट डाल दूंगा, जिसके बाद जो लोग खरीदना चाहे वो लोग खरीद पाएंगे। बट मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ कोई भी मुझे एडवांस पेमेंट ना करे जब तक मैं कोई कम्युनिटी पोस्ट नहीं डालता कि ऑलरेडी मेरा एपिसोड रेडी हो चुका है एंड आप पे कर सकते हो, तब तक कोई पे मत करना, वरना फिर आप ही लोग बोलते हो कि मैं इग्नोर करता हूँ।
तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर। होप करता हूँ कि आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना यार, आप में से बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं करते। जल्दी से जल्दी टेन के सब्सक्राइबर कर दो, इसके वजह से मेरे को भी थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिलेगा और ज़्यादा। एंड एंड फिर देखते हैं कि आगे क्या एक्सप्लेन करना है। कल के एपिसोड में थोड़ा सा जल्दी डाल दूंगा, जिसके बाद बाद में मैं लाइव आ जाऊँगा, मैं आपको मैसेज कर दूँगा जब भी लाइव आऊँगा। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि हमको कौन सी नॉवल एक्सप्लेन करनी है next. So good night, bye bye.